वेतन अधिनियम 1936 के टॉप 15 एमसीक्यू हम देखने वाले। कितने एमसीक्यू देखने हैं? मात्र 15 एमसीक्यू देखेंगे, जिसमें आपके एग्जाम में ऐसे ही पैटर्न पर प्रश्न पूछा जाएगा, जिसका एग्जाम आपको 24 जून को होने वाला है। यानी कि CG VYAPAM LABOUR INSPECTOR की बात कर रहा हूँ, श्रम निरीक्षक सहायक पदाधिकारी भर्ती का, जिसमें आपका श्रम विभाग में श्रम विभाग से 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें यह टॉपिक है वेतन अधिनियम 1936। इसके टोटल 15 एमसीक्यू देखेंगे। तो चलिए टोटल 15 एमसीक्यू को लगातार बनी रहेगा, आप लोग को मालूम है तो कमेंट करते जाइएगा। निम्नलिखित में से कौन से वेतन भुगतान अधिनियम 1936 के तहत मजदूरी की परिभाषा में शामिल नहीं है? ऐसा ही आपके एग्जाम में वेतन अधिनियम 1936 से प्रश्न देखने को मिलेगा। तो इसका ऑप्शन ए मूल वेतन, ऑप्शन बी महंगाई भत्ता, ऑप्शन सी प्रोत्साहन या ऑप्शन डी ग्रेजुएटी। तो यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ पर वेतन भुगतान अधिनियम 1936 में मजदूरी की परिभाषा शामिल नहीं है, तो आपका आंसर डी होगा, क्योंकि यहाँ पर जो मजदूरी परिभाषा में शामिल है आपका मूल वेतन, महंगाई भत्ता, प्रोत्साहन, ये तीनों ही चीज है जो वेतन भुगतान अधिनियम 1936 में मजदूरी की परिभाषा में शामिल किया गया है। तो एग्जाम में ऐसे भी प्रश्न पूछ सकता है कि 1936 में यानी कि वेतन भुगतान अधिनियम में मजदूरी की परिभाषा में किसे शामिल किया गया है और किसे शामिल नहीं किया गया है। तो आप बताएंगे शामिल वाला है मूल वेतन शामिल है, महंगाई और प्रोत्साहन, ये तीनों ही चीज़ जो मजदूरी की परिभाषा में शामिल है। ठीक है, वीडियो को एक बार लाइक कर दीजिएगा, पहली बार आए हैं तो। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, वेतन भुगतान अधिनियम 1936 के तहत कटौती की अधिकतम सीमा सामान्यतः पार नहीं होनी चाहिए। तो इसका आंसर सी होगा। सहकारी समिति के भुगतान के मामले में आमतौर पर 50% और 75%, याद रखना एक बार फिर से, आमतौर पर 50% और 75%। जबकि देखिए वेतन भुगतान अधिनियम 1936 के तहत कटौतियों की अधिकतम सीमा, देखिए यहाँ पर 1936 में जो कटौती होती है उसकी अधिकतम यानी कि अधिकतम से अधिकतम सीमा जो सामान्य पार नहीं होना चाहिए, तो 50% से 75% आपका पार नहीं होना चाहिए। मैं इसलिए आपको करा रहा हूं कि वेतन भुगतान अधिनियम 1936 से मैं 15 एमसीक्यू लेकर आया हूं, जिसमें यहां से एक से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, तीसरा प्रश्न है यह है कि यदि मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के प्रावधानों के विपरीत कटौती की जाती है, क्या पूछा गया एग्जाम में? यह प्रश्न पूछा गया है कि यदि मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के प्रावधान के विपरीत कटौती की जाती है तो पीड़ित कर्मचारी अधिनियम के तहत निरीक्षक को नीचे दी गई समय के अवधि के भीतर उस तिथि से जिस दिन मजदूरी कटौती की गई है या फिर तिथि में लिख सकते हैं कि मजदूरी के भुगतान बकाया किया जाएगा, तो आपका आएगा 12 सप्ताह यानी कि चौरासी दिन, मात्र 12 सप्ताह या फिर चौरासी दिन होगा। चलिए, किस श्रम कानून के तहत, ऐसा कौन सा कानून श्रम के तहत है जिसमें भारत चेक आपका प्रावधान स्वीकार कर लिया गया है? तो ये मजदूरी अधिनियम 1936 का भुगतान है। एक बार फिर से याद कर लीजिएगा, मैं टॉप 15 एमसीक्यू करा रहा हूँ जिसमें आपके एग्जाम में एक नए क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है, है ना। तो श्रम विभाग में 15 नंबर से प्रश्न पूछा जा रहा था, अलग अलग टॉपिक दिया है सिलेबस के तौर पर, लेकिन मैं आपको वेतन भुगतान अधिनियम 1936 के टॉप 15 एमसीक्यू करा रहा हूँ जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आपके पास बहुत ही कम समय बचा हुआ है, एक बार वीडियो को रिवाइज करके जरूर जाइएगा जो लोग CG VYAPAM LABOUR INSPECTOR का एग्जाम दिला रहे हैं, ठीक है। वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, और भी हम श्रम विभाग से संबंधित टॉप एमसीक्यू लेकर आएंगे जिसमें आपके बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1947 से क्वेश्चन देखेंगे, वेतन भुगतान अधिनियम 1936 की क्लास चल रही है, ठीक है, जिसका अधिनियम में बात करें तो 23 अप्रैल 1936 को लागू किया गया लागू किया गया था, ठीक है। इसके बाद बाल श्रम अधिनियम 1986 के भी बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं, इसका आंसर बिल्कुल सी होगा। किस श्रम कानून के तहत? तो मजदूरी अधिनियम 1936 के भुगतान के तहत भारत में चेक ऑफ का प्रावधान किया गया है, ठीक है। वेतन अधिनियम 1936 के भुगतान का प्रयोजन के प्रति माह वर्तमान में वेतन सीमा कितना है? तो मात्र अट्ठारह हजार रुपये। वेतन भुगतान अधिनियम आपका हो जाएगा अट्ठारह हजार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वेतन अधिनियम 1936 के भुगतान में रेलवे कारखाने, औद्योगिक प्रतिष्ठान या जिसमें 1000 से अधिक या 1000 से कम व्यक्ति कार्यरत हैं। देखिए 1000 से कम व्यक्ति कार्यरत हैं तो उसकी मजदूरी के सम, समाप्ति से भुगतान किया जाना चाहिए। तो महीने का तीसरा दिन याद रखना, महीने का जो तीसरा दिन होता है वहाँ आपको मजदूरी का भुगतान कर दिया जाएगा। इस अधिनियम के अनुसार अधिक वेतन अवधि या नियोक्ता द्वारा कर्मचारी को मजदूरी का भुगतान कितने दिन के अंदर होना चाहिए? तो 30 दिन यानी कि एक महीने के अंदर, ठीक है। यदि कर्मचारी को नियोक्ता द्वारा नौकरी से बर्खास्त कर दिया जाता है या फिर हटा दिया जाता है, देखिए यदि कर्मचारी को नियोक्ता द्वारा नौकरी से बर्खास्त या फिर उसको हटा दिया जाता है तो कर्मचारी के वेतन भुगतान से उस दिन से दिनों के भीतर, कितने दिनों के भीतर किया जाना चाहिए जिससे उसे हटाया गया है या फिर बर्खास्त किया गया है? तो मात्र 2 दिन याद रखना। यदि कोई कर्मचारी है जो नियोक्ता द्वारा नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है या फिर हटा दिया गया है तो उसको कितने दिन से पहले उसको दिया जाना चाहिए? तो मात्र 2 दिन याद रखना।
कर्मचारी वेतन से कटौतियों की कुल राशि कितना प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए? तो 50% से अधिक नहीं होना चाहिए, यानी कि 50-50, ठीक है, याद रखना। कर्मचारी पर नियोक्ता द्वारा लगाए गए जुर्माने की कुल राशि उनके खाली स्थान वेतन के प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। तो याद रखना दोस्तों, यहाँ पर कर्मचारी पर नियोक्ता द्वारा लगाए गए जुर्माने की कुल राशि 3% से उनके वेतन के प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। कितना परसेंट? 3%। याद रखना कि 3% से अधिक नहीं होना चाहिए। जुर्माने की वसूली जुर्माने की तिथि से कितने दिनों के भीतर की जानी चाहिए? तो 60 दिन, यानी कि 2 महीने। जुर्माने की जो वसूली होती है ना, जुर्माने की तिथि, उसको कितने दिन के भीतर करनी चाहिए? तो 2 महीने मात्र 60 दिन, ठीक है। यदि 10 या अधिक व्यक्ति एक साथ बिना किसी सूचना और बिना किसी उचित कारण के लिए अनुपस्थित रहते हैं तो नियोक्ता अपने वेतन से कटौती के रूप में कितना दिन का वेतन बना सकता है? तो मात्र 8 दिन का वेतन बना सकता है। याद रखना दोस्तों, 8 दिन मात्र। देख लीजिए, एक बार फिर से प्रश्न पढ़ लेता हूँ। यदि 10 या अधिक व्यक्ति एक साथ बिना किसी सूचना के, उसको बिना किसी सूचना दिए, बिना किसी उचित कारण के कर्तव्य के लिए वहाँ पर अनुपस्थित है, तो नियोक्ता अपने वेतन से कटौती कितने दिन तक काट सकता है? सिर्फ 8 दिन तक वो अपना वेतन बना सकता है, बाकी उसको नहीं मिलने वाला। चलिए देखते हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण है कि यदि मजदूरी की अवधि 1 महीना से अधिक है, मान लीजिए मजदूरी की जो अवधि है 1 महीने से अधिक है, तो नियोक्ता को जुर्माने से दंडित किया जा सकता है जो कि 1000 रुपये से कम नहीं होगा, लेकिन जो 7500 रुपये तक बढ़ाया जा सकता है। तो कब? बिल्कुल सही है, 1000 से 7500 रुपये तक बढ़ाया जा सकता है, तो आपका आंसर ए होगा, ठीक है। चलिए 14 प्रश्न देखते हैं। जो कोई भी इस अधिनियम के तहत अपने कर्तव्य के निर्वाह में एक निरीक्षण को बाधित करता है उसे जुर्माने से दंडित किया जा सकता है। उसने कितने रुपए तक किया जा सकता है? तो मात्र 3000 रुपये तक, ठीक है। कितना? 3000। लास्ट प्रश्न देखते हैं, ऐसे किसी भी कर्मचारी पर जुर्माना नहीं लगाया जाना चाहिए जिसकी आयु कितनी वर्ष हो, 15 वर्ष से कम ना हो। ये तो बाल प्रतिषेध हो जाएगा ना, 14 वर्ष। यहाँ पर पूछा गया ऐसे कर्मचारी पर जुर्माना नहीं लगाया जाना चाहिए जिसकी आयु 15 वर्ष से कम हो, ठीक है। ये तो बाल प्रतिषेध अधिनियम आ जाएगा ना, 14 साल, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा एक बार कमेंट करके बताइएगा, और भी ऐसे वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thanks for watching.